तो आज की वीडियो क्या होने वाली है यह अप लोगों को तो थमनेल देखके पता चली चुका है अगर आप लोग मेरे इस मेकप लूक से या तो मेरी जोग मेकप लूक में क्रेट की हूँ अप लोगों को अच्छा लगे तो प्लीज मेरे चैनल को पहले सब्सक्राइब करना ना भूले और नियो वीवर्स प्लीज आप लोग मेरी आदर्स वीडियो भी देखे और यह वीडियो देखने के बाद आप लोगों को अगर सच में मेरी चैनल अच्छा लगे तो प्लीज एक लाइक कीजिए और कामेंट भी कीजिए और क्या-क्या इंप्रोब्मेंट लाऊं मेरे मतलब चैनल में मतलब कंटेंड में प्लीज आप लोग सजेस्ट भी मुझे करना तो आम सॉरी जो लोग मुझे जानते हो कि इतना दिन तक मैं वीडियो इसने ने लाप आई थी क्योंकि फैमली में थोड़ा सब पर्सनल प्रॉब्म था तो आम सो सॉरी आज अपसे में रेगुलर होने की कोशिश करूंगी आप कोई बताए कि we all are busy हम लोगों के life में कोई ना कोई काम तो रहता ही है चलो जादा बात नहीं करके यह लुक मैं एकदम इंडियन गेस्ट मेंकप लुक शेर की हूँ वेडिंग के लिए अप लोगों को डेफिनिटल अगर अच्छा लगे तो प्लीज मुझे बोलना की कैसे लगा कॉमेंट में यह बहुत ही बेसिक मेकप प्रोडक्ट से यह वाला लुक मैंने क्रेट किया है इसथी बेगिनर लोगों के लिए ही मैंने क्रेइट किया है क्योंकि जो लोग को कर ना सीख रहे हो तो फर्स अपॉल मैं यह यहां पे जॉंसन्स बेबी की जो मॉस्टराइजर रेर में क्रीम है बेबी क्रीम इसको मैं अजा मॉस्टराइजर अपलाई कर रही हूं आप लोगों को पास जो भी मॉंस्चराइजर है आप लोग एपलाई कर लो उसके बाद आफटर मॉंस्चराइजर मैं मेरे फेस में प्राइमिंग करूंगी तो प्राइमर के लिए मैं यहां पर पतान जली की सुंदरिया अलवेरा जेल रहे रही हूँ आप लोगों के पास जो भी प्राइमर है गाईज आप यूज कर सकते हो मेरे पास भी है पर मैं यहां पर बीगेनर लोगों के लिए हल्प रहेगा यह जो प्राइमर मतलब अलवेरा जेल है यह बहुत ही अच्छा प्राइमर का खाम करता है पर्सनली यह प्रोड़क्ट मुझ इसको आप ऐसा फॉंडेश और वह दिए कर सकते तो में यहां पर आई में भी इसको ऐसा कंसिलर करूँगी और यह जो पैंस्टिक है यह आप इसका जो सेडे यह में डिस्किप्शन बॉक्स में आप लोगो को दे दूँग आप लोगों को देख लेना एक बार चेक कर लेन डिस्क्रिप्शन बॉक्स एंड फिर में बेगा की एक स्पांच से मेरी फेस को पूरा ब्लेंड कर ले रही हूं को एंड याद रखे आप अपने यह यह नेक दोनू में ही पाउंडेशन बेज जो भी आप यूस करते होंगे उसको लगाना और अच्छासे ब्लेंड करना नहीं तो मेकप कैसे अननैच्रल दिखता है मतलब आपकी यह अननैच्रल दिखेगा तो अच्छासे ब्लेंड करने के के बाद मैं अब मेरे आइब्रो को फेलिन करूँगी यहां पे मैं और एक बर ब्लेंड कर ले रही हूं बहुत ही अचा से क्योंकि ब्लेंडिंग बहुत जरूरी है और लिए मैं यूज करेहा हूं मिस्क्लियर की आइब्रो पेंसिल मेरा शेड है इसमें डार्क ब्राउन मैं सब कुछ दे दूंगी और इवर में रिपीट कर दी यहाँ पर इसके बाद उसी की फिलिंग माई आइब्रोज अब मेरी आई मेकप स्टार्ट कर रही हूं आई मेकप स्टार्ट करने के पहले मैं आई में जो कंसिलर मैंने दिया था उसको पहले मैं पावडर सेटिंग कर ले रही हूं मैं इसमें यूज कर हूँ मेबलीन की कॉमपैक्ट और इसमें मेरा सेट क्या है यह मुझे सच में भी याद नहीं आ रहा है पर मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी उसके बाद मैं ACFR की एक मैट आईशाइडव पैलेट ले रही हूँ यह बहुत ही अच्छा है बिगिंटर्स के लिए चाहँ ब्लच ले रही हूँ ऐसेडव ब्लेंडिंग ब्लॉश ने इस एक हलका अब्राउन शेट जो मेरे क्रिस के साथ मैच हो रहा है वही color लेके मैं circular motion पे मेरे crease पे अच्छा से blend कर ले रही हूँ circular motion पे eye shadow blending करना बहुत ही जरूरी होता है we all knows तो अब अच्छा से eye shadow को मैं अच्छा से blend करते ही जा रही हूँ आप लोग देख भी रहे हूँ आप लोग देख भी रहे हो एंड यह eye shadow यह blending करने के बाद मैं SFR की पहला palette से blue यह हालका सा sky color की eye shadow यह भी matte है इसको मैं थोड़ा सा crease line से थोड़ा सा मतलब हट यह होके मतलब थोड़ा सा हटके मैं इसको blend कर रही हूँ ठीक है आप लोग देख सकते हो कि यह हलका सा आपको दिखाई दे रहा है मेरी पता नहीं हो वाला क्लीप मेरा के सुट नहीं हो पाया क्योंकि मैं मेरी जो DIY सेटिंग सेटिंग स्प्रे था उसको में तोड़ा सा आप लोग देख लो एसे करके मैं ट्रंग्जेशन और क्रीज के थोड़ा ऊपर यह दोनों कर लेकर अच्छा से ब्लेंड करूंगी उसके बाद में क्लीन ब्रश जो मैं क्लाफ फैक्टरी से मंगवाई थी तो यह बारा ब्राइस का अगर आपको रिव्यू चाहिए मैं दे अगर खड़ावाती है यह मैं देख उसके बाद में मैक्स आइसदो पैलेट इस्टोडियो यह ब्रैंड के बारे में मुझे सच में पता नहीं है क्यूंकि मुझे गिफ्ट में मिला था तो इसी ब्रैंड में एक देख रहे हो अप लोग को मैं मेरी लीट पे अपलाई कर ल अपलाई कर लेड़ा था कि मुझे इसी ब्रैंड में में इसको यूज कर लेड़ी हूं तो पूरी आइलीट पे में वही मेटालिक सेट को अचा से ब्लेंड कर ले रही हूं और उसके बाद में एक पैंसिल ब्रॉश के हल्प से मेरी आउट आउट आउव वी पे अचा से फ पिर एक क्लीन सा फ्लैपी ब्रॉश लेके तीनो कलर को अच्छा से ब्लेंड कर रही हूं सरकूलर मॉशन पे उसके बाद में ब्लू हैवन की पैलेट लेके यह बहुत ही अच्छा है बिगिनर के लिए पर इसमें बहुत फॉल आउट होता है यह मुझे एकदम अच्छा नह ब्लू कर्यों कि मेरी लीट पे प्रेश करोंगी इस मैंके करेश करूंगी इसके लिए गॉलिवय का दर खॉ Olaf तो फिर मैं हलका सा प्रेश्ट कर रही हुं. इस फ्ैट सेम के हेलप से पिगमेंट नहीं हा रहा था substant इस प्रेश्ट कि अपंडिया स्थेस्भ प्रेश्ट कर सकते हा। फिर में इसको फिंगर के हीलप से Proteran Green प्रेश्ट कर ली हूं एंड आधा जो कटक्रिस हम लोगों का बचेगा उसमें मैं मैं मैक्स की मैक्स की वही बाला पैलेट में से एक शेड लूँगी एंड मैं इसको यहां पर अड़िक पर ब्लेंड कर ले रही हूँ वह ब्लू एबन का जो सिमर है क्योंकि हार्स लाइन ना देखे यही मैं चाहती हूँ क्योंकि आई सेडो मैं बहुत ही अच्छा से ब्लेंड करना चाहती हूँ और आप लोग भी करें तो फिर मैं मैक्स की वही बाला पैलेट से जो मैं आप लोगो पहले ही बोली उसमें से एक गोल्डेन कलर का सेड है जो होब की कैमेरा पिक कर लिया होगा आप लोग देख लो वही सेड को मैं मेरी आधा जो लेड है उसमें लगाऊंगी वही फ्लाट सेडर ब्रश के हलसे में लगा रही हूँ अधि ये बाला जो प्लाट है मैक्स का ये सीरियसली बहुत प्लिमेंट प्लाट से थोड़ा सा पाउडर ही है आईसाइडो बेंडी है अधिक अमेजिंग फिर में ये तीनो कलर को मैं एक फ्लापी ब्लेंडिंग से तीनो को अच्छा से ब्रेंड करूँगी क्योंकि आप 3 कलर को ब्रेंट करने के बाद ही तो अच्छा से एक कलर Iser ही अशचा से कलर का लूक आएगा और बहुत अच्छा सा एक लूक दिया भी था After finishing my eye makeup मुझे दिखाई दिया तो उसी अच्छा से में फिर ये 3 कलर को अच्छा से ब्रेंड कर ले रही हूँ फिर मैं NYV की वाइट पेंसिल लेके इसको मैं अपनी ब्रावून को हाइलाइट करूँगे इससे तो मैं ये वाइट आई पेंसिल से ब्रावून हाइलाइट करना पसंद करती हूँ क्योंकि ये हैक्स में यूट्यूब में देखी थी और मुझे बहुत पसंद आप लोग भी ट्राई करना और फिर मैं एक फ्लाट शेडर ब्रेश के हल्प से मेरी लोवर लाइट लाइन को समर्च करूँगी ताकि मेरे आई लूक तो थोड़ा सा हेवी लगे देखने में वो ब्लू एबिन की जो इमारी आई सैड होता वसे में थोड़ा सा मेरी आई लाइन को समर्च कर रही हूं ये रिली आई लूक को एक अलगी ये दे देता है ग्लोइंग देता है, not a glowing, एक अचासा, मतब ब्यूटिफुल से ग्लोग देता है आपकी आई को, फिर मैं काजल के लिए यूज करूँगी, एक ब्लैक काजल तो, पहले तो मैं अपने इना कॉर्णर को हाइलाइट कर रही हूँ, वही वाइट एन्वाइबे के पेंसिल से, औ जाए आप हाइलाइट पहले भी कर सकतों तो इहाँ पहले कर ली हूँ, उसके बाद में इनवाइबे की काजल, ये काजल की जो रिव्यू है, मेरी चैनल पर दिया हुआ है, आप लोग जाकि वी वीडियो देख सकते हो, तो इस काजल को मैं लगा लुगा लोगोंगी तो इ यह आय्ली बहुत अच्छा लिए एक की बहुत इसके बारे में अच्छा है में और त। में ड्रेस ने मेने ब्लू आई-लाइन इहां प्याज लगाईंट उसके बाद मैं लेक मैं इकॉनिक मस्कारा लेके मेरे आइलैस पर लगाऊंगे उसके बद पहले में को कर्लिंग कर लोंगी आइलस करलर के यह से आप लोग को सहब भरक दिखारी देगा की मेरे एक आक में आइमेकप एकडमी नहीं है रेकडमी है एंड फिर में लेकमी की जो मस्कारा है उसको अचा से मेरे आइलासेस पे लगा लोंगी उपर आइलासेस और लोवर आइलासेस दोनों में ही लगा लोंगी दो तीन सा कोट में यहां पे दी हूँ और आप लोग देख होगे फाइनल लोक and this is my eye makeup, अब मैं सारा जो सिमर का लगुस था इसको मैं इक पावडर ब्रस के हिल्प से मैं इसको क्लीन करूँगी उसके बाद मैं पूरी फेस को Maybelline की कॉम्प्आक्ट पावडर से सेट कर लूँगी and फिर मैं मेरी blush लगाऊंगी तो आप लोगों को मैं बता दू Maybelline की जो blush है वो amazing है और मुझे बहुत पसंदी वो natural finish देता है and मैं highlighter lover तो नहीं हूँ पर मैं blush lover हूँ हूँ है मैं सच में आप लोगों को आज बोल रही हूँ तो after compact करने के बाद मेरे face को set करने के बाद compact से फिर आप लोग देखो मैं blush लगा रही हूँ and यह है Maybelline की blush मेरी इसका जो product का जो नाइका से में ली थी नाइका hall इसमें आप लोगों को Maybelline की blush के बारे में मैं साड़ा मतलब रिव्यू दी हूँ और मुझे अच्छा लगा आप लोगों को कुछ आइद अच्छा लगेगा जो लोग beginner हो यह blush प्लीज ट्राइ करना this blush is amazing blush and यह blush को मैं अपने अब लगा लेती हूँ मेरे चिक्स पे so यह blush सच में amazing है और मैं थोड़ा सा नोस पे भी blush लगाती हूँ कोरियन लोगों के जैसा क्योंकि मुझे नोस पे तब लगेगा की और मैं इस लुक पे कोई contouring नहीं की हूँ guys ठीक है क्योंकि जो लोग beginner होते हो आप लोगों को contouring अच्छा से ठीक से आएगा नहीं और आएगा भी तो वह optional उसके बाद में यह DIY highlighter मेरी लगा रही हूँ यह मैं कैसे मतलब बनाई हूँ साइद आप लोगों को अगर अच्छा मतलब लगे तो आप लोग मुझे बोल देना मैं आप लोगों को इसके बारे में एक वीडियो दिखा दोंगी ठीक है कॉमेंट में आप लोग मुझे बोलना फिर में यह highlighter को finger के help से blend कर ले रही हूँ अच्छा से और यह highlighter अगर आप लगाने के बाद फिर जब लूग आएगा ना तो आप लोगों को सच में लगेगा नहीं कि यह highlighter अप डियाइवाइज है यह लगेगा कि बहुत ही अच्छा खाशा कोई highlighter आप लगाए हो तो यह highlighter का आप लुक साही देख सकते हो कि highlighter कि मेरी फाइनल लोक आप अस्टे की लिप्टिक यूज की थी और मेरी डियाइवाइवाइज मेक अप सेटिंग स्प्रे